एंड फाइनली अभी She Hulk का फ़र्स्ट एपिसोड आया और इसे देखने के बाद मैं तो बोल ही सकता हूँ कि सीरीज़ में हमें मेन स्टोरी के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया। बस हमें ये देखने को मिलता है कि कैसे जेनिफर वॉल्टर मतलब अपनी हल्क की बहन She Hulk बनती है। तो देखो भाई लोग, वीडियो में बहुत सारे स्पॉइलर देखने को मिल सकते हैं तो वीडियो को अपनी रिस्क पे देखना। अब बात करें इसके फ़र्स्ट एपिसोड की तो इसके स्टार्ट में जेनिफर एक दलील की प्रैक्टिस कर रही होती है, क्योंकि वो एक लॉयर होती है और उसे एक केस के ट्रायल पे जाना होता है। और अभी फ़र्स्ट एपिसोड में बिल्कुल क्लियर नहीं बताया गया है कि जेनिफर जो है उसका खुद का एक फॉर्म है या फिर वो किसी दूसरे के अंडर में काम करती है। तो आगे जेनिफर जो है वो अपने खुद के मुँह से बताती है कि कैसे वो She Hulk बनी। और सच बता रहा हूँ, जैसे वो She Hulk बनी, वो तरीका पता नहीं मुझे उतना खास हजम नहीं हुआ। जब ब्रूस बैनर और जेनिफर एक राइड पे गए थे तो तभी उनके सामने एक स्पेसशिप के आने की वजह से उन दोनों का एक्सीडेंट हो जाता है। और जैसे कि ब्रूस बैनर अपने ह्यूमन फॉर्म में होता है तो उसको एक्सीडेंट के बाद उसके शरीर से खून निकलने लगता है। और जेनिफर को भी चोटें आई रहती है, उसके हाथ पे खरोच लग जाती है और फिर ब्रूस का जो खून होता है वो उसके चोट पे लग जाती है और उसका खून जेनिफर के अंदर चला जाता है। और तभी जो है जेनिफर She Hulk में तब्दील हो जाती है और फिर वो पागलों की तरह इधर उधर भागने लग जाती है। और जब ब्रूस बैनर ने इसका पता लगाया कि ऐसे कैसे हो गया, आखिर मेरे खून दूसरे के शरीर में जाने की वजह से कोई कैसे हल्क बन सकता है, तो बाद में उसे पता चला कि जेनिफर का डीएनए और ब्रूस का डीएनए लगभग सेम ही है। उनके काम करने का तरीका एक ही है, जो कि गामा रेडिएशन को एब्जॉर्ब करके उसे कन्वर्ट कर सकता है, जिसकी वजह से वो हल्क में बदल सकते हैं। और फिर सारे experiment को करने के बाद ब्रूस जो है सारे टेस्ट ट्यूब्स को जला देता है, ताकि कोई उसकी मदद से दूसरा हल्क ना बना सके, जो कि उसने बहुत अच्छा स्टेप लिया, क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट अपने काले चिट्टे को ऐसे ही छोड़ के चले जाते हैं और उसकी वजह से कोई और फ़ायदा उठा लेता है। फिर इन सब के बाद हल्क जो होता है वो जेनिफर को समझाता है कि अब तुम एक नॉर्मल ह्यूमन नहीं हो, तुम अब एक सुपर हीरो हो। तो तभी जेनिफर बोलती है कि उसे सुपर हीरो नहीं बनना, वो एक लॉयर ही रहना चाहती है। खैर ये तो हमें आगे पता चलेगा कि क्या होगा। और इन्हीं सब के बीच जब ब्रूस जेनिफर को समझाता है कि तुम्हें अपनी पावर्स को कैसे कंट्रोल करना है, हमें टोनी स्टार के बारे में बताया जाता है कि कैसे टोनी और ब्रूस एक बहुत अच्छे दोस्त थे, वो कैसे इस आइलैंड पे आके एक्सपेरिमेंट्स किया करते थे और दारू पी के टल्ली हुआ करते थे। और सच बता रहा हूँ, वो सीन देखने के बाद थोड़ा इमोशनल हो गया था। खैर फिर आगे बढ़ते हैं, जब जेनिफर इन सारे ट्रेनिंग से पक जाती है और फिर वो जाना चाहती है अपने नॉर्मल लाइफ पे, जहाँ पे वो एक लॉयर होती है। तभी दोनों के बीच जो है तू तू मैं में होती है और एक छोटी सी फाइट भी होती है। और फिर ब्रूस कहता है कि ठीक है, तुम जाओ सिमरन, जी लो ज़िंदगी। फिर अपनी सिमरन नहीं मतलब जेनिफर जाती है अपने नॉर्मल लाइफ में। फिर कहानी वहीं से स्टार्ट होती है जहाँ से जेनिफर अपनी स्टोरी को सुना रही थी। फिर सब कोर्ट में होते हैं और बयानबाजी चल रही होती है, तभी एंट्री होती है टिटानिया की, जहाँ उसका मकसद क्या होता है ये तुम्हें पता नहीं चला, क्योंकि पता चलने से पहले ही जेनिफर She Hulk में बदल गई और फिर टिटानिया को पेल दिया। फिर कहानी वहीं पे एंड होती है। और हाँ, एक मेन चीज़ हमें इस एपिसोड के एंड में हमें ये पता चलता है, जो कि पूरी दुनिया में सबसे बड़ा सवाल था और हज़ारों वीडियो बनी थी इसके ऊपर कि क्या स्टीव रॉजर्स अपना कैप्टन अमेरिका वर्जिन था। तो एंड क्रेडिट सीन में ब्रूस ने खुद बताया कि साल 1943 में एक यूनाइटेड स्टेट के मिशन के दौरान स्टीव रॉजर्स ने अपनी वर्जिनिटी खो दी थी एक लड़की के साथ में। खैर ओवरऑल ये एपिसोड बहुत अच्छा था। टोनी और ब्रूस के रिलेशनशिप के बारे में जानना मुझे बहुत अच्छा लगा। और अब मुझे ये भी लग रहा है कि शायद ब्रूस बैनर का रोल जो है सिर्फ़ एपिसोड वन तक ही था, अब शायद वो आगे के एपिसोड में हमें ना दिखाया जाए, पता नहीं।
मेरा ही ये सोचना है या तुम सबका भी ये सोचना है कि ये एपिसोड ने उतना क्यूरियोसिटी नहीं जगाया, क्योंकि इस एपिसोड में हमें सिर्फ she Hulk के ओरिजिनलिटीज के बारे में बताया कि कैसे वो she Hulk में बनी। चलो आपके क्या विचार है इस वीडियो को देखने के बाद हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हाँ, आप सबको एक अच्छी सीरीज सजेस्ट कर रहा हूँ, सिर्फ एक सीजन देखने के बाद आपको दो सीजन का मजा आएगा। अगर आपको जानना है तो वो वीडियो आपको राइट साइड में दिख जाएगी, तो चेकआउट जरूर करना और इंस्टा से कनेक्ट हो सकते हो, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बाकी टिल then मिलते हैं अगली वीडियो में।